हाँ जी, welcome back to another episode of Sunday Charcha series, myself Umar Tazkeer. Guys देखते हैं कि इस हफ्ते के आप लोगों के क्वेश्चंस कौन-कौन से हैं। सबसे पहला क्वेश्चन मूवी वाला का है, ये पूछ रहे हैं सर मैंने एक Digital Marketing Course किया है, मुझे SEO में एक्सपर्टाइज होना है, बट सर मुझे हमेशा ऐसा लगता है कि अगर मैं Google Ads and Facebook Ads को एक्सपर्टाइज नहीं करूंगा तो मैं अच्छा डिजिटल मार्केटर नहीं बन सकता। मुझे प्लीज गाइड करें नेक्स्ट Sunday Charcha, प्लीज आंसर में। देखिए ऐसा बिल्कुल नहीं है, अगर आपको SEO में इंटरेस्ट है तो आप SEO में जाएं। SEO में भी बहुत सारा स्कोप है। जब तक वेबसाइट्स बनती रहेंगी, जब तक सर्च इंजन्स रहेंगे, जब तक वेबसाइट सर्च इंजन्स में रैंक होती रहेंगी, तब तक जो SEO है वो डेड नहीं होगा। हाँ, पुरानी Strategies SEO की डेड हो जाती है, इसलिए बहुत सारे लोग बोलते हैं कि SEO डेड हो गया, क्योंकि अब उन लोगों के लिए वो पुरानी स्पैमी टेक्निक जो है वो काम नहीं कर रही होती है, नई सारी बहुत सारी चीजें आ चुकी होती है, वो अपने आप को अपडेट नहीं करते। बट आप खुद इसको इस तरीके से समझने की कोशिश करें कि अगर कोई एक वेबसाइट है और अगर गूगल का सर्च इंजन है और अगर गूगल के सर्च इंजन में SERP में कुछ वेबसाइट्स रैंक होती हैं, तो कुछ प्रैक्टिसेस करके, कुछ चीजों को करके SERP फ्रेंडली अपनी वेबसाइट को बनाकर हम भी वहां पर रैंक कर सकते हैं। तो उन प्रैक्टिसेस को करना, उन एफर्ट्स को करना ही SEO है। तो SEO बिल्कुल नहीं हुआ है। और अगर आपको मजा आता है SEO में तो डेफिनेटली आप SEO में अपना करियर बनाइए। अब इसमें कोई रिलेशन नहीं है कि अगर मैं मुझे SEO आता है और मुझे Facebook Ads, Google Ads नहीं आता है तो मैं एक अच्छा मार्केटर नहीं हूं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो यहां पर है, hello sir, please take this question, security issues showing on Google Search Console. एक इशू डिटेक्ट हुआ इन्हें, Google has detected harmful content on some of your sites pages, we recommend that you remove it as soon as possible. Until then browser such as Google Chrome will display a warning when users visit or download certain files from your site. तो देखिए ऐसा होता है, गूगल के बॉट को लगा होगा कि आप कुछ स्पैमी टाइप का अपनी वेबसाइट के ऊपर कर रहे हैं, कुछ ऐसा डाउनलोड करवाने की कोशिश कर रहे हैं या कुछ ऐसा कंटेंट आपने डाल रखा है जो दूसरे लोगों के लिए, विजिटर्स के लिए हार्मफुल हो सकता है, या आपकी वेबसाइट के ऊपर कुछ इस टाइप के फीचर्स, फंक्शंस हैं जिसमें अगर कोई अपना पेमेंट मेथड वगैरह डालता है तो वहां पर उसकी प्राइवेसी वगैरह जो लीक है उसके होने के चांसेस, तो ऐसे बहुत सारे सिचुएशंस जो है वो बनते हैं जिसकी वजह से गूगल को लगता है कि आपका जो पेज है वो एक हार्मफुल कंटेंट को कैरी कर रहा है और ये विजिटर के पॉइंट ऑफ व्यू से ठीक नहीं है, इसलिए उसने आपको जो है ये वार्निंग दी हुई है। अगर आप वेबसाइट बताते तो मैं शायद और बेहतर तरीके से आपको आंसर कर पाता, बट आप जिन भी पेजेस को ये रिकमेंड कर रहा है कि आपको उन पेजेस को ठीक करने की जरूरत है, आप उन पेजेस के कंटेंट को थोड़ा सा डिटेल में चेक करने की कोशिश करें। अगर आप वेबसाइट वगैरह देते तो मैं थोड़ा सा देखकर भी बता देता, ठीक है। जैसे यहाँ पर देख रहे हैं आप सैंपल यूआरएल्स वगैरह दिए हुए हैं, तो उन यूआरएल्स को आप देखें जाकर कि क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। ऐसा तो नहीं कि थिन कंटेंट है, कई बार थिन कंटेंट में भी ये एरर जो है वो देने लगता है, मतलब कोई कंटेंट नहीं है आपकी वेबसाइट के ऊपर, उस सिचुएशन में भी एरर देने लगता है। बट ज्यादातर केसेस में जब आप कोई इंफॉर्मेशन जो है वो यूजर से लेना चाहते हैं और वो थोड़ी सी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन होती है तो भी ये देता है आपको इस टाइप का जो एरर है वो देता है। या आप कोई बिना एक्सपर्टाइज के कोई चीज़ मेंशन कर रहे होते हैं तो उसके ऊपर भी इस टाइप का जो एरर है वो आता है। तो प्लीज़ आप थोड़ा सा पेज को रिवैम्प करने की कोशिश करें और इसका कोई सोल्यूशन नहीं है। जैसे यहाँ पर देखो लास्ट में लिखा भी हुआ है डिटेक्टेड इश्यूज जो है वो डिसेप्टिव पेजेस हैं आपके, ठीक है। ये वाली मतलब पॉलिसी का एरर एक तरीके से हुआ है। These pages attempt to trick users into doing something dangerous such as installing unwanted software. अब पता नहीं कोई आप एपीके वगैरह तो नहीं डाउनलोड करवा रहे हैं, ऐसी एपीके वगैरह जो बैन हो, ठीक है। तो उसमें एपीके वही जो आपकी गूगल प्ले स्टोर की डिफरेंट ऐप्स की जो फाइल्स होती हैं उनको कई बार जब वो फाइल्स आपको डाउनलोड करानी पड़ती है, राइट, क्योंकि हो सकता है वो गूगल प्ले स्टोर के ऊपर ना अवेलेबल हो, तो बहुत सारे लोग उसको डाउनलोड करवा देते हैं सिस्टम के अंदर, डायरेक्ट मोबाइल के अंदर बेसिकली। तो वो सब चीज़ें तो नहीं कर रहे हैं, तो उसका थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अगर वो ऐसा कुछ कर रहे हैं तो डेफिनेटली इस टाइप के एरर्स जो है वो आएंगे। सोनू का क्वेश्चन है, work in a digital marketing agency as intern, I have run 3 projects where I have done keyword research, ad conversion code, made ad copies and updated daily negative keywords. What I will do next to get more experience to get full time job in other agency, because here people is not helping me, they just give me a project to handle. देखिए अगर आपको प्रोजेक्ट मिला हुआ है ना, तो उस प्रोजेक्ट को ग्रो कैसे करा सकते हैं उसके बारे में आप सोचें, आप उसके रिजल्ट्स को और कैसे इंप्रूव कर सकते हैं उसके बारे में सोचें, और उनकी Strategies को ले जाकर आपके जो सीनियर्स वगैरह हैं उनके साथ शेयर करें, उनके साथ डिस्कस करें, उस प्रोजेक्ट के गोल को समझने की कोशिश करें। आप अपने जो भी प्रोजेक्ट लीडर है, आपका टीम लीडर, उससे बात करें कि भैया इस प्रोजेक्ट का क्या गोल है, हमें एक्चुअली क्या अचीव करना है। अगर सिंपली बस आपको एड्स रन करते जाना है और डेली बेसिस पे ये दो चार चीजें अगर आपको करते जानी है तो, तो फिर ये एक तरीके से रिपीटेटिव टास्क हो गया। बट अल्टीमेटली ठीक है, ये, ये भी करने की जरूरत पड़ती है और शायद आप अभी बहुत ही बिगिनर लेवल पर हैं इसलिए ये सारी चीजें कर रहे हैं। और ये भी हो सकता है कि आप ये सोचते हैं कि भाई मेरे को ना हर चीज सिखाई जाए पहले, ऐसा नहीं है। आप सबसे पहले ये समझिए कि इस प्रोजेक्ट का गोल क्या है और उसके अकॉर्डिंग आप अपनी Strategies बनाने की कोशिश करिए और उन Strategies को ले जाकर आप अपने सीनियर से डिस्कस करें कि this is something that we want to try, या इस टाइप से कॉम्पिटिटर्स कर रहे हैं, या ये भी हम कर सकते हैं, या और ज़्यादा इंप्रूव करने के लिए ये सारी चीज़ें कर सकते हैं, और ज़्यादा ऑप्टिमाइजेशन के लिए ये सारी चीज़ें हम लोग डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें जो है वो कर सकते हैं जिससे चांसेस है कि इंप्रूवमेंट हो। ये सारी चीज़ें डिस्कस करें, राइट। अगर आप ये सोचेंगे कि भाई मैं कहीं पर इंटर्नशिप करने गया, मेरे को तीन चार चीज़ें बताई गई, अब मैं वही कर रहा हूं और मेरे को और कोई कुछ बता भी नहीं रहा है, तो आपका ये फर्ज बनता है कि आप भैया जाएं और समझें कि इस प्रोजेक्ट का गोल क्या था। दो तीन महीने अभी बहुत ही अर्ली है, अगर आपने दो तीन महीने काम किया है, ये आपने मेंशन किया बट आपने तीन प्रोजेक्ट्स के ऊपर अभी काम किया है, ठीक है, तो थोड़ा सा और जो प्रोजेक्ट लेवल की चीजें हैं, प्रोजेक्ट लेवल के जो गोल होते हैं क्या आपको अचीव करना है, उनको थोड़ा सा समझने की कोशिश करें और उसके बाद आप किसी ठीक ठाक एजेंसी के अंदर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहीं से आपकी लर्निंग बढ़ेगी, यहीं से आपकी लॉजिकल लर्निंग बढ़ती है कि भाई ऐसा होता है तो हमें क्या करने की जरूरत है, वरना ये तो रिपीटेटिव टास्क है, करते जाएंगे। बट इसका मतलब ये कतई नहीं है कि इसको करने की जरूरत नहीं होती है, इसको करने की जरूरत होती है और स्टार्टिंग यहीं से होती है। जब आप अपने कैंपेन कुछ स्ट्रैटेजी के बेसिस पे बनाते हैं, उसके बाद आप यही सारी चीजें देखेंगे कि भाई हमारे जो कीवर्ड्स हैं वो सही सर्च टर्म्स के ऊपर एड्स को ट्रिगर कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। अगर गलत सर्च टर्म्स के ऊपर कर रहे हैं तो उनको धीरे धीरे आप निगेटिव करते जाएंगे, डिफरेंट डिफरेंट एड कॉपीज वगैरह को टेस्ट करेंगे, प्रोजेक्ट आएगा तो कन्वर्जन्स वगैरह को ऐड करेंगे आप, डिफरेंट डिफरेंट जो आपकी कन्वर्जन्स है। बट उसके बियॉन्ड जो बिजनेस की थोड़ी सी मैट्रिसेस हैं या प्रोजेक्ट का जो गोल है उस पर भी नजर रखने की जरूरत है, ठीक है। यहाँ पर गार्गी का एक और क्वेश्चन है, सर मैं सिक्स मंथ्स का कोर्स किया है और उसके बाद एक कंपनी में काम कर रही हूँ, यहाँ भी बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो बहुत कॉम्प्लिकेटेड हैं, एज अ फ्रेशर मैं कैसे उनको ओवरकम करूं? तीन चार हाई टिकट क्लाइंट्स हैं और बस मैं एक अकेला डिजिटल मार्केटर, बहुत प्रेशर लगता है, क्या करना चाहिए? देखिए प्रेशर तो थोड़ा सा हैंडल करना आना चाहिए। तीन चार हाई टिकट क्लाइंट्स है अगर आपके पास तो ये अच्छी चीज़ है, ठीक है। अगर आपको चैलेंजेस मिले हैं, अपॉर्चुनिटीज मिली है तो अच्छी चीज़ है। बहुत सारे लोगों को चैलेंजेस और अपॉर्चुनिटीज ही नहीं मिलती, बट यहाँ पर प्रॉब्लम समझो। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको लगता है कि इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए हमें किसी एक स्पेसिफिक चीज़ की ज़रूरत है और वो चीज़ अगर आपको अवेलेबल नहीं हो पा रही है तो फिर वहाँ पर चैलेंजेस है। आप उन चीज़ों को डिस्कस करें कि भाई ठीक है, इस प्रोजेक्ट के लिए मैं ये करना चाह रहा हूँ या इस तरीके से करना चाह रही हूँ और इसके लिए हमें इस चीज़ की ज़रूरत है, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आपको रिसोर्सेज मिल जा रही हैं तो वेल एंड गुड है, वरना तीन चार प्रोजेक्ट्स के चैलेंजेस कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। आपका अनुभव थोड़ा सा कम है इसलिए आपको लग सकता है कि आप थोड़ा सा एक ओवरलोड है आपके ऊपर, बट तीन चार प्रोजेक्ट बहुत ही नॉर्मल होते हैं और ये अच्छी बात है कि आपको प्रोजेक्ट्स मिले हुए हैं और हाई टिकट प्रोजेक्ट्स मिले हुए हैं। कॉम्प्लिकेशंस को थोड़ा सा अगर चीज़ें आप और एक्सप्लेन करते कि एक्चुअली कॉम्प्लिकेशंस क्या है तो मैं आपको और बेहतर तरीके से समझा पाता, ठीक है। एंड फ्रेशर है आप, धीरे धीरे जब आप मेहनत करते जाएंगे, चीज़ों को सॉल्व करते जाएंगे तो उसके बेसिस पर जो कॉम्प्लिकेशंस आ रहे हैं आपके वो भी धीरे धीरे ही दूर होते चले जाएंगे, राइट। शुरुआत में जब आपको बहुत अनुभव नहीं होता है तो इस टाइप की चीज़ें जो है वो होती हैं, ठीक है। बट आपको टीम से सपोर्ट मिलना चाहिए, आपको रिसोर्सेज मिलनी चाहिए। इन केस अगर आपको थोड़ा सा और ज़्यादा बर्डन लग रहा है तो what you can do is basically आप उनसे एक इंटर्न वगैरह की आस्क कर सकते हैं कि आपको एक इंटर्न मिल जाए, उनसे भी आप काम करवा सकते हैं। कॉम्प्लिकेशंस जो आपने लिखे हुए थोड़ा सा डिटेल में बताते तो मैं और बेहतर तरीके से चीजें आपको बता पाता। एक और क्वेश्चन है यहाँ पर, sir I had five six years gap in my career but recently I had professionally learn digital marketing and also want to switch my career, can you guide me in which sub field of digital marketing I have to excel to get the growth soon. देखिए आज के टाइम में वैसे अगर मैं इन जनरल की बात करूं तो परफॉर्मेंस मार्केटिंग की बहुत ज़्यादा डिमांड होती है। अगर आप बेहतर तरीके से परफॉर्मेंस मार्केटिंग सीख जाते हैं तो आपको एक अच्छी जो सैलरी है वो किसी कंपनी में मिल सकती है। अगर आप अपना भी कुछ करना चाहें तो वो भी आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं। तो परफॉर्मेंस मार्केटिंग है, बट अगेन वही बात होती है कि अगर आपको परफॉर्मेंस मार्केटिंग में इंटरेस्ट ही नहीं है तो फिर परफॉर्मेंस मार्केटिंग आपके लिए नहीं हो सकता, आपको SEO में मजा आता हो। तो ये चीज़ आपको फिगर आउट करनी है। सैलरी के पॉइंट ऑफ व्यू से, मार्केट डिमांड के पॉइंट ऑफ व्यू से परफॉर्मेंस मार्केटिंग की जो डिमांड है वो आज के टाइम में ठीक ठाक डिमांड है और जो बिजनेसेस हैं उनको परफॉर्मेंस मार्केटर की एक्चुअली जरूरत है, जो एजेंसीज हैं उनको भी परफॉर्मेंस मार्केटर की जरूरत है, ठीक है। एक तो ये पॉइंट हो गया। सेकंड जो है वो करियर का गैप इतना ज्यादा डिजिटल मार्केटिंग में मायने रखता नहीं, क्योंकि मान के चलते हैं कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको चार पांच साल का एक्सपीरियंस है और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको छह महीने का एक्सपीरियंस है, राइट। तो कई बार बहुत सारे सिनेरियोज में ऐसा भी हम लोगों ने देखा है कि चार पांच साल का एक्सपीरियंस वाला पर्सन का जो एक्सपीरियंस है और जो सिक्स मंथ्स वाले पर्सन का एक्सपीरियंस है ना, वो सेम ही हो जाता है डिजिटल मार्केटिंग के फील्ड में, क्योंकि इन्होंने उतना काम ही नहीं किया हुआ है। चार पांच साल में केवल टाइम के एक्सपीरियंस से कुछ होता नहीं है। क्या आपने उस टाइप के प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम किया, क्या आपने उस टाइप के चैलेंजेस के ऊपर काम किया, क्या आज के टाइम में जो नई चीजें चल रही हैं उनको आपने अडाप्ट करने की कोशिश करी। मेटा एड्स में, Google Ads में बहुत सारी चीजें टाइम के साथ बदल गई हैं। तो अगर आप वही पुरानी चीजें कर रहे हैं जो चार पांच साल पहले करते थे तो उसका कोई मतलब आज निकल के आता नहीं है। तो ऐसे सिचुएशंस में बहुत सारे जो नए लोग हैं, फ्रेशर्स हैं, जिनको छह महीने का एक साल का ही एक्सपीरियंस होता है, वो आज के टाइम में थ्री फोर इयर्स के एक्सपीरियंस वाले पर्सन्स को जो है वो बीट कर रहे हैं एक तरीके से, है ना, परफॉर्मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो एक्सपीरियंस उतना ज्यादा मायने नहीं रखता। आप करेंटली अभी क्या जो आपको अनुभव है उसके बेसिस पे आप क्या कर पा रहे हैं, नई चीजों को आप कितनी तेजी से टेस्ट कर रहे हैं, सीख रहे हैं, उन सब चीजों के ऊपर भी बहुत सारी चीजें डिपेंड करती हैं, ठीक है। एंड दैट्स इट, ठीक है। ग्रोथ का मैंने बता ही दिया आपको कि एज सच अगर आप पूछेंगे तो मैं परफॉर्मेंस मार्केटिंग की बात करूंगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। सर आप कहते हैं कि डिजिटल मार्केटिंग में अगर कोई चीज सीखनी है तो पहले एक चीज पे फोकस करो। सर मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आपने जब डिजिटल मार्केटिंग स्टार्ट की थी तब आपने डिजिटल मार्केटिंग में पहले कौन सी चीज सीखी थी? हाँ, ये आ, मैं अक्सर कहता हूँ कि आप सारी चीज़ों को मास्टर नहीं कर सकते एक साथ। डिजिटल मार्केटिंग बहुत ही डीप फील्ड है और बहुत सारी अपडेट्स रेगुलरली आती रहती है। आप सारी चीज़ों को पैरेलल लेकर चलना चाहेंगे, इट इज नॉट पॉसिबल. हम लोग इसलिए कर पाते हैं बिकॉज हम लोग टॉप लेवल पर बैठे हुए हैं या टीम के साथ हम लोग काम करते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल SEO के पर्सन भी हमें नई चीज़ें बताते हैं, मेटा के पर्सन भी हमें नई चीज़ें बताते हैं, मतलब टीम के पॉइंट ऑफ व्यू से गूगल वाले भी बंदे हमें नई चीज़ें बताते हैं, तो हमें डेटा पॉइंट्स मिलते रहते हैं और इतनी टाइम से इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं तो हमारे लिए सारी चीज़ों को लेकर चलना पॉसिबल हो पाता है। बट अगर आप शुरुआत करने जा रहे हैं तो वो चीज़ पॉसिबल नहीं है कि आप SEO भी उतना अच्छा कर पाएं, आप Google Ads भी उतना अच्छा कर पाएं, आप Facebook Ads भी उतना कर, अच्छा कर पाएं, आप बीच में फंस जाएंगे। मेरे करियर की बात करो तो मैंने शुरुआत Google Ads से की थी। आज भी मैं अगर ज़्यादातर काम करता भी हूँ डैशबोर्ड लेवल पर तो Google Ads में ही काम मैं ज़्यादातर करता हूँ, मुझे ज़्यादा मज़ा उसी पे आता है। अगर मैं डैशबोर्ड लेवल पर कुछ काम करूंगा तो मेरा ज़्यादा समय Google Ads डैशबोर्ड्स में ही बीतता है, ठीक है। तो ये मेरा अपना पर्सनल है, ठीक है, अलग अलग लोगों की अलग अलग चीज़ें हो सकती हैं। लोकेश का यहाँ पर क्वेश्चन है, सर मैं डिजिटल मार्केटिंग करना चाहता हूँ, फ्यूचर आईटी कॉलेज आगरा वाले तीन मंथ्स का अट्ठाईस हज़ार ले रहे हैं और सिक्स मंथ्स का पैंतालीस हज़ार ले रहे हैं, क्या मुझे करना चाहिए और मुझे डिजिटल मार्केटिंग के बारे में पता नहीं है कुछ भी, सो प्लीज़ हेल्प मी। देखो मैं आपको बोलूंगा कि आप ऐसी जगह से सीखने की कोशिश करें, या वो कोई एजेंसी हो या वो कोई प्रैक्टिशनर्स हो, ठीक है, वहां से आप जो है वो सीखने की कोशिश करें। वहां पर देखिए एजेंसी वगैरह में अगर आप सीखने की कोशिश करते हैं और आप बहुत अच्छा करते हैं तो वहीं पर जो है वो आपको जॉब की अपॉर्चुनिटी जो है वो मिल जाती है, ठीक है। एजेंसी आपको जॉब ऑफर कर देगी कि अगर आपको बहुत ही अच्छी चीजें आती हैं तो, ठीक है। तो ऐसी जगह पे सीखने की कोशिश करें जो एक्चुअली चीजों को प्रैक्टिस करें। ज्यादातर जो इंस्टीट्यूट्स है ना वो ठीक है पढ़ाते हैं, अच्छी चीज है, सारी चीजें ठीक है, बट वो आपको इतनी सारी चीजें थ्योरेटिकली पढ़ा देते हैं ना कि आपका जो इंफॉर्मेशन ओवरलोड है ना वो बहुत ज्यादा हो जाता है, और जब आप उन चीजों को प्रैक्टिकली अप्लाई करने जाते हैं तो कुछ भी आप अप्लाई नहीं कर पाते। तो इससे अच्छा है कुछ लिमिटेड चीजों के ऊपर फोकस करें, बट डेडिकेटेड तरीके से फोकस करें और ऐसे लोगों से सीखें जो उस चीज को एक्चुअली प्रैक्टिस कर रहे हैं। कहने का मतलब अगर एजेंसी में जाकर आप मेटा एड्स, Google Ads सीखते हैं तो वहां ज्यादा आपको बेनिफिट मिलेगा, वो आपसे थोड़ा सा काम भी करवा लेंगे उसी बेसिस पर, राइट। तो ऐसे इंस्टीट्यूट्स को ऐसी जगहों से सीखने की कोशिश करें, उनको फॉलो करें जो एक्चुअली प्रैक्टिस कर रहे हैं चीज़ों को, वहां से आपको ज़्यादा अनुभव थोड़ा सा मिल जाएगा और लेटेस्ट अनुभव मिल जाएगा। क्योंकि ज़्यादातर इंस्टीट्यूट्स वगैरह में जो कोर्स करिकुलम होता है वो थोड़ा सा पुराना होता है। विद ड्यू रिस्पेक्ट, मैं किसी को ऑफेंड नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर, बट आज के टाइम में देखिए सच्चाई यही है कि आपको टाइम के साथ चलना पड़ेगा, अपडेटेड चीज़ों के साथ चलना पड़ेगा, वरना पुरानी चीज़ों को सीख वीख के जाएंगे और फिर आप इंटरव्यूज़ को क्रैक नहीं कर पाएंगे और फिर डिजिटल मार्केटर्स की जो भीड़ है वो मार्केट में बढ़ती जाएगी और फिर हर डिजिटल मार्केटर यही कहेगा कि डिजिटल मार्केटिंग इंडस्ट्री में जॉब नहीं है, मैंने ये कोर्स किया पचास हज़ार का, मैंने सत्तर हज़ार का, मैंने अस्सी हज़ार का। कितनी बार भी इस चीज़ के ऊपर चर्चा हो चुकी है और आप लोगों को भी ये बात समझ में आती है। तो कोशिश करें, इंस्टीट्यूट भी ठीक ही होते हैं, बट फिर भी मैं यही कहूंगा कि कोशिश करें कि अगर आप कोई एजेंसी वगैरह कोई ऐसे कोर्सेज करा रही है तो वहां से सीखने की कोशिश करें, जो प्रैक्टिशनर्स कर रहे हैं वहां से सीखने की कोशिश करें। एक प्रॉब्लम जरूर होती, इनका क्यूरिकुलम शायद आपको उतना ऑर्गेनाइज्ड क्यूरिकुलम ना मिले जितना इनका क्यूरिकुलम आपको ऑर्गेनाइज्ड मिलता है। बिकॉज ऑर्गेनाइज मतलब पेपर पे ज्यादा ऑर्गेनाइज्ड आपको क्यूरिकुलम मिल जाएगा, बिकॉज ये प्रॉपर इंस्टीट्यूट्स वगैरह होते हैं और ये सारी चीजें होती हैं। ऐसा नहीं कि यहाँ से जॉब्स वगैरह नहीं लगती, यहाँ से भी जॉब्स वगैरह लग जाती हैं, बट अगर आप मेरी राय मानेंगे तो मैं तो इस चीज को ज्यादा प्रेफर करूंगा, ठीक है। अगर आपको मौका मिलता है तो, अपॉर्चुनिटी मिलती है तो यहाँ से सीख लें, अदरवाइज आप यहाँ से भी करना चाहें तो कर सकते हैं। इंस्टीट्यूट सभी अच्छे हैं, आप थोड़ी सी बातचीत करें, आपको क्या लग रहा है, थोड़े से वहाँ के एलुमनाइज के, के साथ जो है वो बातचीत करें, कैंपस प्लेसमेंट्स का क्या उनका सीन रहता है, किस तरीके से वो दूसरी कंपनीज के साथ उन्होंने टाई अप कर रखा है, क्या आपको कुछ इंटरव्यूज करवाने की फैसिलिटी वगैरह प्रोवाइड करते हैं या नहीं करते हैं। अगर आप जॉब के पॉइंट ऑफ व्यू से करना चाह रहे हैं तो ये सारी चीज़ें जो है वो आप कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट्स को मैं जानता हूँ जो बहुत ही अच्छे लेवल पर काम कर रहे हैं और उनका टाई अप बहुत सारी एजेंसीज के साथ होता है, तो वहां पर भी वो जॉब के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके इंटरव्यूज करा देते हैं और एजेंसीज से सजेशंस लेकर अपने कोर्स में रेगुलर बेसिस पर इंप्रूवमेंट्स भी करते रहते हैं। मुद्दा वही है कि अगर आप किसी इंस्टीट्यूट में जा रहे हैं कोर्स करने तो थोड़ा सा उनसे बातचीत करके समझने की कोशिश करें क्या उनका कोर्स करिकुलम बिल्कुल लेटेस्ट अपडेटेड है, क्या इस कोर्स करिकुलम के बेसिस पे जॉब मिल जाएंगी, क्या ये जो कोर्स में सिखा रहे हैं एक्चुअली वही चीजें आज के टाइम में काम कर रही हैं। ये सारी चीजें अगर आपको कंफर्म हो जाए देन यू कैन कंटिन्यू, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं एक और क्वेश्चन हम लोगों का, यूटीएम पैरामीटर्स हम Google Ads में यूज करते हैं, बट हम उसकी डेटा कहाँ देख सकते हैं? अरे भैया गूगल एनालिटिक्स में देख सकते हो ना, एक्विजिशन वाली जो रिपोर्ट होती है ना गूगल एनालिटिक्स के अंदर एक्विजिशन की रिपोर्ट होगी और वहां पर आप फिल्टर लगा सकते हैं सोर्स के बेसिस पर, मीडियम के बेसिस पर, और वहां पर आप देख सकते हैं आपकी यूटीएम पैरामीटर्स की जो रिपोर्ट है वो दिखाई देगी। मैं GA4 की बात कर रहा हूं, ठीक है, GA4 में एक्विजिशन वाली रिपोर्ट के अंदर जाकर आप देख लीजिएगा। दूसरा, क्या ऑर्गेनिक ट्रैफिक के लिए हम यूटीएम यूज कर सकते हैं? देखिए मान के चलते हैं कि आपने कोई ईमेल भेजना है, ठीक है, और ईमेल के अंदर आपने अपनी वेबसाइट का जो यूआरएल है वो सेंड किया। अब ईमेल में यूआरएल के साथ अगर आप यूटीएम पैरामीटर्स को ऐड करना चाहें तो कर देंगे आप यूटीएम पैरामीटर्स को, और वो यूटीएम पैरामीटर्स जब हिट होंगे तो गूगल एनालिटिक्स के अंदर रिपोर्ट्स में आपको डेटा दिखेगी कि भैया इसका सोर्स, इसका मीडियम, इसकी सारी चीजें क्या थी। बट अगर ऑर्गेनिकली आप ऐसे सोच रहे हैं, आपकी वेबसाइट है ए डॉट कॉम, ठीक है, और आप सोच रहे हैं कि ए डॉट कॉम वाला पेज या ए डॉट कॉम स्लैश ए वाला पेज मेरा एस ई आर पी में रैंक कर रहा है, एस ई आर पीज में रैंक कर रहा है, और रैंक करने के बाद कोई इसके ऊपर क्लिक करता है, हमारे पेज के ऊपर जाता है, तो यूटीएम पैरामीटर्स आ जाए, वो पॉसिबल नहीं है ना। यहाँ पर आप यूटीएम पैरामीटर्स लगा नहीं सकते, ये स्टैटिक यूआरएल्स होते हैं बेसिकली। तो ज़्यादातर यूटीएम पैरामीटर्स का जो यूज़ है वो अलग से थोड़ा सा होता है कि जैसे आप ईमेल मार्केटिंग कर रहे हैं या व्हाट्सएप मार्केटिंग कर रहे हैं, या आपने कहीं और पे कोई क्यू आर कोड वगैरह बना रखा है, उसमें जो लिंक लगा हुआ है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से यूटीएम पैरामीटर्स का आपने यूज किया। तो इन सब चीजों के लिए ज्यादा यूटीएम पैरामीटर्स का आप यूज करते हैं। यहां पर इस तरीके से अगर आपकी वेबसाइट आप चाहते हैं रैंक हो रही है कहीं पर और वहां से यूटीएम पैरामीटर्स उठ के आ जाएं, वो चीज पॉसिबल नहीं है। आई बिलीव आपको आपके क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा और बहुत सारे बिगिनर्स को भी उनके क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.